हेलो दोस्तों, आज मेरे किचन में बनने वाली है लोबिया और आलू की सब्ज़ी, बहुत ही टेस्टी और ज़बरदस्त। ये देखिए कितनी स्वादिष्ट और टेस्टी सब्ज़ी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं लोबिया आलू की सब्ज़ी। वैसे तो लोगों को चाइनीज़ खाना आजकल बहुत पसंद है, लेकिन कभी-कभी इन इन जैसी सब्जियों का भी टेस्ट लेना चाहिए और जाड़े में तो ये बहुत ही यमी और टेस्टी बनते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने दो बड़े प्याज लिए, मैंने महीन चॉप कर लिया है और डाल एक लहसुन लिया है, यानी दस बारह कली और थोड़ी सी हरी मिर्च, दोनों को महीन काट कर मैंने उसमें डाल दिया है तेल में भुनने के लिए। तेल आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं, कम खाते हैं तो कम लीजिए, ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा लीजिए। अब मैंने देखिए लोबिया को मैंने इस तरीके से अच्छे से धो लिया है और इस तरीके से काट लिया है। आप चाहे तो इसे महीन भी काट सकती हैं, वो तो आपके ऊपर है, आपको जिस तरीके से काटना हो उस तरीके से काट लीजिए। तो अब इसमें मैंने दो आलू बड़े लिए थे, अब निकाल लेती हूँ मसाला। तो मसाले के लिए मैंने एक चम्मच भर का नमक लिया है, आधी चम्मच ली है मैंने लाल मिर्च और एक चौथाई चम्मच लिया है हल्दी पाउडर। धनिया लेती हूँ मैं इसमें ढाई चम्मच। अगर आप सिर्फ सब्जी का ही फ्लेवर लेना चाहते हैं तो धनिया पड़ेगी सिर्फ आधा चम्मच, और अगर चटपटी मसालेदार बनाना चाहती हैं तो दो से ढाई चम्मच डाल दीजिए, आपका परफेक्टली सब्जी बन जाएगा। एक चुटकी मैंने इसमें लिया है गरम मसाला। तो चलिए ये देखिए मेरा प्याज भी लगभग भुन चुका है। अब थोड़ी देर में इसे और पकाती हूँ और फिर पकाने के बाद मैं जो मसाले निकाली हूँ वो उसमें डाल दूँगी और थोड़ी देर भुनने के बाद डाल दूँगी सब्जी। तो चलिए मेरे प्याज भी पक चुके हैं, अब मैं इसमें डाल देती हूँ मसाले। अगर आपके मसाले जल रहे हों तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। वैसे आप सो गैस को फ्लेम स्लो ही रखेंगे तो आपके मसाले बिल्कुल भी नहीं जलेंगे। ये सारा हरी सब्जी बनाने का जो खेल होता है वो स्लो गैस पर ही होता है, तभी इसका टेस्ट आता है और ये हेल्थ के लिए भी अच्छी होती है। तो चलिए अब इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। मिक्स करने के बाद इसे ढक देंगे। बस एक से दो भाप में ही ये पक जाती हैं बहुत ही जल्दी। मैंने इसमें आलू थोड़े से ज़्यादा डाले हैं दोस्तों, क्योंकि मेरे घर में इस तरीके से आलू बहुत ज़्यादा खाया जाता है, तो मैं आलू और सब्जी को बराबर ही रखती हूँ। तो मैंने इस तरीके से बनाया है। अगर आपको लोबिया का ही टेस्ट लेना है तो आप इसमें आलू बस एक या दो डालिए, आपका बहुत ही टेस्टी और बढ़िया लोबिया का सब्जी बनेगा। तो अब चलिए इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। मिक्स करने के बाद इसे ढक देंगे। दोस्तों मैं प्लीज़ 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 आप लोग से रिक्वेस्ट करती हूँ, मैं बहुत मेहनत से वीडियो बनाती हूँ, प्लीज़ सपोर्ट करिए मेरे चैनल को, लाइक सब्सक्राइब करिए, ग्रो करिए चैनल, प्लीज़ प्लीज़ वीडियो पूरा देखा करिए और आप लोग के ही माध्यम से मैं आगे बढ़ूँगी, तो प्लीज़ सपोर्ट करिए। तो देखिए सब्जी को मैंने कुछ देर के लिए ढक के रखा हुआ था और अब मेरी सब्जी लगभग पक चुकी है। ये देखिए इस तरीके से मैं चेक भी करके दिखा देती हूँ। तो अब इसमें अगर सब्जी आपकी पक जाएगी तो अब इसमें डाल देंगे थोड़ी सी खटाई। आपका वो भी ऑप्शनल ही है, अगर आपको डालना है तो डालिए, नहीं तो ये ऐसे ही इतनी टेस्टी लगती है। और अगर आपको खटाई नहीं है घर पर तो आप नींबू भी डाल सकते हैं, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और सब्जी का कलर भी बहुत अच्छा रहता है। तो अब मैंने इसमें डाल दिया है खटाई, यानी मेरी सब्जी पक चुकी है और अब इसे सर्व कर देते हैं बर्तन में। तो चलिए ये देखिए मैंने सर्व कर दिया है और अब इस तरीके से किसी सामने रखेंगे, आपकी हेल्दी टेस्टी सब्जी तैयार है। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर सपोर्ट करिएगा, शेयर करिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में। राधे राधे।